जय हिंद दोस्तों, आज का टॉपिक है संचार के साधन। हम लोग आज जानेंगे कि इसमें कौन कौन सा सवाल पूछा जाता है। लगभग तीस से बत्तीस प्रश्न मैं कराऊंगा जो सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। इसको पूरा देखिएगा और कमेंट जरूर कीजिएगा कि किस तरह आपको ये वीडियो लगा। तो चलिए बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। पहला सवाल है, विश्व में डाकघरों का सबसे बड़ा जाल किस देश में पाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भारत, याद रखिएगा। दूसरा है, भारत में डाकघरों की संख्या लगभग कितनी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, एक पॉइंट पाँच लाख। तीसरा सवाल है, भारत में कार्यरत कुल डाकघरों का कितना प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में कार्यरत है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 89 प्रतिशत। अगला है, नगर और बड़े कस्बों में डाक को जल्दी पहुंचाने के लिए डाक निकासी के लिए के कितने चैनल बनाए गए हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, छः। चलिए अगला सवाल देखते हैं। ग्रीन चैनल है एक, ग्रीन चैनल क्या है? तो देखिए ग्रीन चैनल जो है वो डाक सेवा है। क्या है? डाक सेवा। दूसरा है, भारत में डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। अगला है, भारत को कितने डाक जोन में विभाजित किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, आठ। उसके बाद उसका अगला जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। आगे है, पिन कोड या डाक सूचकांक का प्रथम अंक क्या प्रदर्शित करता है? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा जोन। प्रथम अंक जो है वो जोन सूचित करता है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, भारत में डाक सूचकांक में कुल कितनी संख्याएं होती हैं? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, छः संख्याएं। जैसे हम लोग का मान लीजिए है इक्यासी, इकचालीस, उनपचास, तो ये जोन बता रहा है और इसमें टोटल छः संख्या है। अगला है, किस डाक सूचकांक के अंतर्गत देश के सर्वाधिक राज्य शामिल हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सात। डाक सूचकांक सात के अंतर्गत शामिल राज्यों की संख्या कितनी है? तो इसमें क्या हो जाएगा? तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, दस राज्य। चलिए अगला सवाल देखते हैं। डाक डाक सूचकांक आठ के अंतर्गत शामिल राज्य कौन सा है? तो इसमें हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बिहार व झारखंड। भारत में डाक टिकट किस गवर्नर जनरल के शासनकाल में शुरू किया गया? इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी, याद रखिएगा। भारत में आधुनिक डाक प्रणाली का प्रारंभ कब हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अठारह सौ चौवन ईस्वी में, याद रखिएगा। अगला सवाल है, भारत में प्रथम डाक टिकट कब जारी किया गया?
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अठारह सौ चौवन ईस्वी में। पहली डाक टिकट यहाँ जारी की गई थी, कहाँ जारी की गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, कराची में। डाक विभाग की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा अठारह सौ चौवन ईस्वी में। भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली का भारत में मनी ऑर्डर प्रणाली कब प्रारंभ हुआ? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए, अठारह सौ अस्सी ईस्वी में। अगला है, कुरियर सेवा से प्रतिस्पर्धा के लिए भारतीय डाक विभाग ने द्रुत डाक सेवा का आरंभ कब किया? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छियासी में। ये सवाल बीपीएससी 2011, बिहार आईटीआई 2018 में पूछा गया सवाल है। भारत में एसटीडी सेवा की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1960 ईस्वी में। चलिए, भारत में पहली एसटीडी सेवा किन दो स्थानों के मध्य शुरू हुई? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, लखनऊ और कानपुर के बीच। भारत में प्रथम हवाई डाक सेवा की शुरुआत कब हुई? कहाँ हुई? भारत में प्रथम हवाई डाक सेवा की शुरुआत कहाँ हुई, ये क्वेश्चन है, सॉरी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इलाहाबाद और नैनी के मध्य। अगला सवाल, भारत में प्रथम तार सेवा की शुरुआत कब हुई? सॉरी, कहाँ हुई? बार बार कब हुई हो जा रहा है, कहाँ हुई? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कोलकाता और डायमंड हार्बर के मध्य। अगला सवाल देखते हैं। अगला है, सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? ये पीसीएस 2006 में पूछा गया सवाल है। तो देखिए, सबसे अधिक डाकघर जो है वो आपका है भारत में। चलिए अगला सवाल है, संपूर्ण विश्व में संचार का सबसे तेज और सस्ता साधन कौन सा है? तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ईमेल। अगला, ये आरआरबी 2006 में पूछा गया सवाल है। अगला सवाल देखते हैं, भारत के डाकघर निम्नलिखित में से कौन सी सुविधा नहीं देते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, डिमांड ड्राफ्ट जारी करना। अगला सवाल क्या है देखते हैं। अगला है, यदि पोस्टल इंडेक्स नंबर छः से शुरू हो तो वह डाकघर संभवतः किस राज्य में स्थित होगा? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केरल। मुंबई महानगर का एसटीडी कोड क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा option B, zero two two यानी जीरो बाईस। ये आरआरबी 2008 में पूछा गया सवाल है। 2005 में पूछा गया सवाल ये है और 2008 में पूछा गया सवाल ये है, याद रखिएगा।
प्रोजेक्ट एरो का संबंध निम्नलिखित में से किसके आधुनिकीकरण से है? ये पीसीएस 2010 में पूछा गया सवाल है, यूपी पीसीएस 2010 में। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, डाकघर। अगला सवाल है, भारत में अंतिम टेलीग्राम कब भेजा गया? तो इसका आंसर है चौदह जुलाई 2013। ये भी एसएससी 2016 में पूछा गया सवाल है। अगला है, स्वतंत्र भारत की प्रथम राष्ट्रीय न्यूज एजेंसी कौन सी थी? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। अगर आप जान रहे हैं तो आप कमेंट कीजिएगा। अगला सवाल है, इंडिया पोस्ट की निम्नलिखित सेवाओं में से किसी एक को अस्थायी रूप से बंद कर दिया गया है, तो क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तार को। ये ए पी एफ सी 2016 में पूछा गया सवाल है। अगला है, डाक सूचक अंक का कौन सा अंक जिले से संबंधित होता है? तो इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, तीसरा। और ये बिहार आईटीआई 2018 में पूछा गया सवाल था। अगला सवाल है, विश्व का एकमात्र तैरता डाकघर किस झील पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा डल झील झील। और ये एसएससी 2020 में पूछा गया सवाल है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं, जय हिंद, जय भारत।